नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
होटवार जेल पहुंचे Cm champai Soren, Hemant Soren से की मुलाकात। रांची स्थित बिरसा मुंडा केंद्रीय कारागार में पूर्व मुख्यमंत्री Hemant Soren से मिलने मुख्यमंत्री चंपई सोरेन, कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर और मंत्री बसंत सोरेन पहुंचे। इस दौरान लोकसभा चुनाव को लेकर इनके बीच चर्चा हुई। गौरतलब है कि 5 अप्रैल को Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने विधायक दल की बैठक बुलाई है। मुंबई और दिल्ली की तर्ज पर अब Jharkhand की राजधानी रांची में भी महारैली का आयोजन किया जाएगा। झामुमो इसकी मेजबानी करेगा। बताया जा रहा है कि विधायक दल की बैठक के बाद ही महारैली के लिए तिथि का ऐलान कर दिया जाएगा। बताते चले कि उल्लेखनीय है कि मुंबई में राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा के समापन के अवसर पर और दिल्ली में मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी के विरोध में इंडिया की रैली हुई थी। अब Jharkhand की बारी है। चतरा और पलामू में एसीबी की बड़ी कार्रवाई, दो रिश्वतखोर गिरफ्तार। चतरा और पलामू में एंटी करप्शन ब्यूरो एसीबी ने भ्रष्टाचार के विरुद्ध कार्रवाई की है। एसीबी ने दो सरकारी कर्मचारियों को रिश्वत लेते गिरफ्तार किया है। पहली घटना पलामू के पाटन की है, जहां एक राजस्व कर्मचारी को सात हजार रुपये रिश्वत लेते पाटन ब्लॉक से गिरफ्तार किया गया। जानकारी के मुताबिक वह एक शख्स से जमीन म्यूटेशन के नाम पर पैसे की डिमांड कर रहा था। वहीं दूसरी घटना चतरा की है, जहां पाँच हजार रिश्वत लेते दरियातू पंचायत सेवक सह जनसेवक अजय साहू को गिरफ्तार किया गया है। वहीं अजय साहू की गिरफ्तारी पोस्ट ऑफिस के समीप से की गई। दरअसल मामला यह है कि चतरा के दरियातू पंचायत के आषाढ़िया देवी मंडप के पास पीसीसी सड़क निर्माण किया जा रहा है। सड़क निर्माण पंद्रहवें वित्त से दो लाख दस हजार रुपये की लागत से की जा रही है। इसे लेकर पंचायत सेवक अजय साहू पाँच प्रतिशत कमीशन की लगातार मांग कर रहा था। Jharkhand में 6 अप्रैल तक चलेगी लू, इसके बाद गरज के साथ बारिश। Jharkhand में गर्मी कहर बरपा रहा है। 6 अप्रैल तक Jharkhand के पूर्वी भागों में लू की चेतावनी जारी की गई है। इसके बाद बारिश होने के आसार हैं। इस दौरान 30 से 40 किलोमीटर की रफ्तार से हवाएं भी चलेगी। बता दें गरज के साथ कुछ जगहों पर बारिश एवं वज्रपात भी होने की संभावना है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के रांची स्थित मौसम केंद्र के मौसम वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने यह जानकारी दी है। अभिषेक आनंद के अनुसार 6 अप्रैल तक Jharkhand के कई हिस्सों में लू चलेगी। मौसम विभाग की माने तो 5 अप्रैल और 6 अप्रैल को कुछ कुछ जगहों पर लू चलेगी। उन्होंने बताया है कि इसके बाद 7 और 8 अप्रैल को लोगों को गर्मी से थोड़ी राहत मिल सकती है। इन दो दिनों के दौरान तेज हवाएं चलेंगी और वज्रपात होने की भी संभावना है। इससे तपती गर्मी से तो राहत मिलेगी, लेकिन इसके बाद तापमान में धीरे धीरे 2 से 3 डिग्री सेंटीग्रेड तक की वृद्धि हो सकती है।
पीएम मोदी का बाबा नगरी में जोरदार स्वागत। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गुरुवार सुबह 11 बजे तीसरी बार बाबा बैद्यनाथ की नगरी देवघर एयरपोर्ट पहुंचे थे, जहां भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी, गोड्डा सांसद निशिकांत दुबे ने उनका जोरदार स्वागत किया है। इस दौरान डॉक्टर निशिकांत दुबे ने पीएम मोदी को भगैया सिल्क का चादर भेंट किया। उस पर कमल के फूल की आकृति बनी हुई थी, जो भाजपा का सिंबल भी है। इसके बाद प्रधानमंत्री ने हवाई अड्डे से ही बाबा बैद्यनाथ को नमन कर हेलीकॉप्टर से बिहार के जमुई के लिए रवाना हो गए। पाँच करोड़ बजट के साथ जून से होगी सुब्रोतो कप फुटबॉल प्रतियोगिता। सुब्रोतो कप अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल प्रतियोगिता 10 जून से शुरू होगी। इसका आयोजन प्रखंड, जिला, प्रमंडल और राज्य स्तर पर किया जाना है। इसके लिए प्रखंड से लेकर राज्य स्तर तक बजट तय कर दिया गया है। इस बार पूरे आयोजन में पाँच करोड़ से अधिक की राशि खर्च की जाएगी। इसमें प्रखंड, जिला, प्रमंडल और राज्य स्तर के लिए अलग अलग बजट रखा गया है। इसका आयोजन स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की ओर से किया जाएगा। बता दें, प्रखंड स्तरीय प्रतियोगिता 10 से 12 जून तक होगी। इसके बाद जिला स्तरीय प्रतियोगिता 17 से 19 जून तक, वहीं प्रमंडल स्तरीय प्रतियोगिता 23 से 25 जून तक और राज्य स्तरीय प्रतियोगिता 2 से 5 जुलाई तक होगी। यहाँ से जीतने वाले टीम 30 जुलाई से होने वाले राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिता में भाग लेंगी। प्रतियोगिता में बालक वर्ग में अंडर 15 व 17 और बालिका वर्ग में केवल अंडर 17 की टीम भाग लेगी। वहीं स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की ओर से इस आयोजन के लिए बजट पाँच करोड़ से अधिक का रखा गया है। पलामू से आठ पशु तस्कर गिरफ्तार, 108 पशुओं को कराया गया मुक्त। पलामू के पांकी थाना पुलिस ने गुरुवार की सुबह करीब साढ़े चार बजे आठ पशु तस्करों को गिरफ्तार कर इनके कब्जे से 108 पशुओं को मुक्त कराया है। इस संबंध में मामला दर्ज किया गया। थाना प्रभारी उत्तम तिवारी ने बताया कि सूचना मिली थी कि तस्करों द्वारा काफ़ी संख्या में पशुओं को भर कर रास्ते से ले जाया जा रहा है। इस सूचना पर पलामू एसपी रिश्मा रमेशन के निर्देश पर प्रशिक्षु आईपीएस गौरव गोस्वामी के नेतृत्व में टीम गठित कर छापेमारी की गई, जिसके बाद तस्करों को गिरफ्तार किया गया। उन्होंने बताया कि पांकी के रन्ने भरी की रास्ते तस्करी के लिए पशुओं में दूसरे राज्यों में ले जाया जा रहा था। पुलिस टीम ने घेराबंदी कर सभी पशुओं को जब्त कर लिया है। पुलिस को देख तस्कर भागने लगे, लेकिन जवानों ने आठ तस्करों को धर दबोचा है। बाबूलाल मरांडी पाँच से सात अप्रैल तक पलामू गढ़वा दौरे पर। भाजपा जिला अध्यक्ष अमित तिवारी ने गुरुवार को कहा कि भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी अपने तीन दिवसीय दौरे पर पलामू पहुंच रहे हैं। पाँच से सात अप्रैल तक उनका यहां ठहराव होगा। पलामू लोकसभा क्षेत्र अंतर्गत छह विधानसभा क्षेत्रों में बूथ स्तरीय कार्यकर्ता बैठक को मरांडी जी संबोधित करेंगे एवं पलामू गढ़वा के कार्यकर्ताओं एवं नेताओं को बूथ जीतने का मंत्र भी देंगे। बता दें, छिहत्तर डाल्टनगंज विधानसभा में शुक्रवार को पूर्वाह्न दस बजकर तीस मिनट से मेदिनीनगर स्थित चंद्रा रेजिडेंसी में आयोजित बूथ स्तरीय कार्यकर्ता बैठक में बतौर मुख्य अतिथि पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी का आगमन होगा।
ईद सरहुल रामनवमी पर भड़काऊ गाना बजाने पर रोक, बोकारो डीसी। बोकारो डीसी विजया जाधव व एसपी पूज्य प्रकाश ने ईद सरहुल व रामनवमी को लेकर गुरुवार को अधिकारियों के साथ बैठक की। दोनों पदाधिकारियों ने कहा है कि त्यौहार के दौरान सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम रहेंगे। अश्लील व भड़काऊ गाना बजाने पर पूरी तरह से रोक रहेगी। इस संबंध में उन्होंने अधिकारियों को जरूरी दिशा निर्देश भी दिए हैं। साथ ही लोगों से त्यौहार शांति व सौहार्द के साथ मनाने की अपील की है। ईद व सरहुल 11 अप्रैल को, जबकि रामनवमी 17 अप्रैल को है। बैठक में तीनों त्योहारों को लेकर विभिन्न बिंदुओं पर चर्चा की गई है। भाभी सीता सोरेन के खिलाफ नहीं लड़ेंगे हेमंत सोरेन, जेएमएम ने दुमका से दिया टिकट। लोकसभा चुनाव 2024 के लिए सभी दलों ने तैयारियां तेज कर दी है। इस बार भी कुल सात चरणों में वोटिंग होनी है। वहीं Jharkhand की चौदह लोकसभा सीटों के लिए चार फेज में मतदान होंगे। बता दें, गुरुवार को Jharkhand मुक्ति मोर्चा ने दो सीटों पर प्रत्याशियों के नामों का ऐलान किया है। ऐसी अटकलें थी कि जेएमएम दुमका से जेल में बंद हेमंत सोरेन को चुनावी मैदान में उतारेगी, लेकिन इस सीट से नलील सोरेन को टिकट दिया गया। सोरेन परिवार से बगावत करने वाली सीता सोरेन को भाजपा ने दुमका सीट से अपना उम्मीदवार बनाया है। दरअसल जेएमएम छोड़ भाजपा में शामिल हुई हेमंत सोरेन की भाभी सीता सोरेन को भाजपा ने दुमका लोकसभा सीट से प्रत्याशी बनाया है। बिहार का कुख्यात अपराधी बिमलेश यादव गुमला से गिरफ्तार। Jharkhand की गुमला पुलिस ने बिहार के कुख्यात अपराधी बिमलेश यादव गिरफ्तार कर लिया है। उस पर बिहार पुलिस ने दो लाख रुपए का इनाम भी रखा था। उसे गुमला शहर से पकड़ा गया। वह नाम बदलकर गुमला शहर में किराए के मकान में रह रहा था। वह बिहार के गया, जहानाबाद, पटना इलाके में सक्रिय था। उसने दो दर्जन से अधिक घटनाओं को अंजाम भी दिया है। Jharkhand में भी वह संगठन विस्तार करने की योजना बनाकर गुमला में छिपकर रह रहा था। गुमला एसपी शंभू कुमार सिंह को गुप्त सूचना मिली थी कि वह बिहार का कुख्यात अपराधी बिमलेश यादव गुमला में छिपा हुआ है। इसके बाद एक पुलिस टीम का गठन किया गया। रणनीति के तहत अपराधी बिमलेश को गिरफ्तार किया गया है। बीएड पास अभ्यर्थियों को बड़ा झटका, एक से पाँच के नहीं बन सकेंगे शिक्षक। बीएड उत्तीर्ण अभ्यर्थी राज्य के प्रारंभिक विद्यालयों में कक्षा एक से पाँच के शिक्षक नहीं बन सकेंगे। इंटर प्रशिक्षित सहायक आचार्य के पदों पर इनकी नियुक्ति नहीं होगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने इंटर प्रशिक्षित सहायक आचार्य के पदों पर नियुक्ति के लिए आवश्यक अर्हता में संशोधन किया है, जिसमें बीएड उत्तीर्ण अभ्यर्थी इसके लिए अब अर्हता नहीं रखते हैं। विभाग द्वारा नियमावली में संशोधन किए जाने के बाद Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने इस अर्हता के आधार पर आवेदन देने वाले तीन हज़ार सत्रह अभ्यर्थियों के आवेदन रद्द किए हैं। पूर्व सीएम हेमंत सोरेन का करीबी ईडी के सामने उगला सारे राज। जमीन घोटाले मामले में मनी लॉन्ड्रिंग के तहत जांच कर रही ईडी ने रांची स्थित विशेष अदालत में पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन व चार अन्य पर दाखिल आरोप पत्र में कई सनसनीखेज खुलासा किया है। ईडी की चार्जशीट में इस बात का जिक्र किया गया है कि पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के मित्र सह तत्कालीन मीडिया सलाहकार अभिषेक प्रसाद उर्फ पिंटू ने उनके हर जुर्म में उनका सहयोग किया।
पिंटू ने 18 मार्च को ईडी की पूछताछ में यह स्वीकार किया है कि पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर ही उन्होंने सीएमओ में कार्यरत उदय शंकर को बरियातू की विवादित 8.86 एकड़ जमीन का सत्यापन का निर्देश दिया था। वहीं उदय शंकर सीएमओ में पिंटू के पीए के रूप में काम करता था। पिंटू ने पूर्व मुख्यमंत्री की दो अन्य अचल संपत्तियों का भी खुलासा किया है, जिसकी जांच अब ईडी कर रही है। बता दें, तत्कालीन मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर पिंटू ने जब उदय शंकर को बरियातू की उक्त जमीन के सत्यापन का निर्देश दिया तो उदय शंकर ने भी बड़गाई के तत्कालीन अंचलाधिकारी मनोज कुमार को उक्त जमीन का सत्यापन करने को कहा था। Ranchi me jismfirosi के धंधे में आया बड़ा नाम। रांची पुलिस ने जिस्म फरोशी का रैकेट चलाने के आरोप में बीते दिनों 10 युवतियों और 5 युवकों को जेल भेजा था। डेली मार्केट पुलिस ने लेक व्यू होटल में छापेमारी कर मानसून पाल और अमरजीत कुमार को गिरफ्तार किया था। बता दें, पुलिस की जांच में पता चला है कि Amarjeet NSUI National Student Union of India के पूर्व राष्ट्रीय कोऑर्डिनेटर है। हालांकि इस मामले में एनएसयूआई का कहना है कि अमरजीत से उनका कोई लेना देना नहीं था। राष्ट्रीय नेतृत्व ने जनवरी माह में उसे पार्टी से निकाल दिया था। पार्टी के लिए अमरजीत कोई काम नहीं कर रहा था, इस वजह से उसको हटाया गया था। पुलिस का कहना है कि अमरजीत के मोबाइल से लड़कियों की फोटो मिली है, कई के साथ उसके चैट भी मिले हैं। चैट में लड़की कहाँ भेजी जाएगी इस पर भी बात हुई है। इसके अलावा कई लड़कियों के अश्लील फोटो भी हैं। चेन छिनताई करने वाले गिरोह के दो सदस्य बोकारो से अरेस्ट। Jharkhand की बोकारो पुलिस को चेन स्नैचिंग कर लगातार चुनौती देने वाले गिरोह के दो सदस्य पुलिस टीम के हत्थे चढ़ गए हैं। इनके पास से हथियार व गोली के साथ लूटी गई बाइक भी बरामद की गई है। दोनों अभियुक्त Jharkhand के बोकारो, धनबाद व पश्चिम बंगाल के आसनसोल, दुर्गापुर व पुरुलिया में कई लूटकांड के आरोपी भी हैं। चेन छिनताई के कई मामलों में विभिन्न थानों में इनके खिलाफ केस दर्ज हैं। इनकी गिरफ्तारी के बाद पुलिस ने चैन की सांस ली है। अभियुक्तों की गिरफ्तारी के बाद एसपी पूज्य प्रकाश ने गुरुवार को कैंप दो एसपी कार्यालय में प्रेस वार्ता कर मामले की जानकारी दी है। रांची के ग्रामीण एसपी बनाए गए सुमित कुमार अग्रवाल। लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर चुनाव आयोग ने Jharkhand में चार आईपीएस अधिकारियों की पोस्टिंग की है। सुमित कुमार अग्रवाल को रांची का ग्रामीण एसपी बनाया गया। वहीं राकेश रंजन देवघर के नए एसपी बनाए गए। ए विजया लक्ष्मी दुमका की आईजी बनाई गई है। वहीं पलामू के नए डीआईजी वाई एस रमेश बनाए गए हैं। इसके साथ ही कैलाश करमाली को रांची के ट्रैफिक एसपी के रूप में तत्काल प्रभाव से नियुक्त करने का निर्देश दिया गया है। बता दें कि पिछले दिनों में चुनाव आयोग ने कार्रवाई करते हुए देवघर के एसपी अजीत पीटर डुगडुग को उनके पद से हटा दिया था और अन्य खाली पदों को जल्द भरने का निर्देश देते हुए अधिकारियों के नाम मांगे थे।
लोहरदगा के जंगलों में तेजी से फैल रही आग। Jharkhand के लोहरदगा जिले के जंगलों में आग तेजी से फैल रही है। एक तरफ जहां वन विभाग के कर्मी जंगल में आग बुझाने में जुटे हैं, वहीं ग्रामीण महुआ चुनने के दौरान झाड़ी व पत्तियों का साफ करने को लेकर आग लगा दे रहे हैं। यही वजह है कि वन विभाग के कर्मचारी के प्रयास के बाद भी आग बुझ नहीं पा रही। वन कर्मियों ने ग्रामीणों से अपील की है कि जंगलों में आग नहीं लगाए। आग लगाते पकड़े जाने पर कड़ी कार्रवाई का प्रावधान है। बता दें, लोहरदगा जिले के किस्को व पेशरार प्रखंड क्षेत्र के जंगलों में आग तेजी से फैल रही है। गुमला में जंगली हाथियों का दहशत, घर तोड़ा। गुमला जिला के जारी व चैनपुर बॉर्डर स्थित श्रीनगर, चटकपुर, कोड़ी गांव के लोग इन दिनों जंगली हाथियों के तांडव से भयभीत हैं। गांव में रोजाना जंगली हाथी घुसकर भारी उत्पात मचाते हैं, लेकिन इतना सब होने के बावजूद भी वन विभाग चैन की नींद सो रहा है। बुधवार की रात को भी श्रीनगर गांव में घुसकर हाथी ने जमकर तांडव मचाया और देवंती देवी नामक महिला के घर को ध्वस्त कर दिया। साथ ही घर में रखे 50 किलो धान को भी बर्बाद कर दिया है। हजारीबाग में कल्पना सोरेन को सुनने पहुंचे हजारों लोग। पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन ने कहा है कि सजा सिर्फ हेमंत जी को इसलिए मिली क्योंकि वो अपने गरीब जनता के लिए काम करना चाहते थे। उनके सारे कार्यक्रम जन कल्याण के लिए होते थे। कोई भी वर्ग हो, हेमंत जी ने योजनाओं की लड़ी लगा दी है। कल्पना सोरेन गुरुवार को हजारीबाग में झामुमो के पैंतालीसवें स्थापना दिवस कार्यक्रम में बोल रही थी। उन्होंने कहा है कि ये जो केंद्र में तानाशाह लोग बैठे हैं, उनको कभी पसंद नहीं आता है कि कोई आदिवासी, दलित, अल्पसंख्यक, वंचित समाज का बेटा आगे आए जो Jharkhand के लिए काम करना चाहता है। इन लोगों को बर्दाश्त नहीं होता। Jharkhand में सबसे ज़्यादा भाजपा ने शासन किया। आज जब एक आदिवासी मुख्यमंत्री बन गया और Jharkhand की जनता के लिए काम करने लगा तो ये लोग सोचने लगे कि ये तो बोका है, इससे कुछ नहीं होगा, आदिवासी का बच्चा है, इसे क्या समझ में आएगा। गिरिडीह में महारानी बस से एक करोड़ बरामद। गिरिडीह में लोकसभा चुनाव के मद्देनजर किसी भी प्रकार की अवैध गतिविधि पर रोक लगाने के लिए कार्रवाई जारी है। इसी कड़ी में एफएसटी विभाग की टीम ने बुधवार रात बगोदर से औरा के बीच वाहन चेकिंग अभियान चलाया। इस दौरान जीटी रोड पर बिहार से कोलकाता जाने वाली महारानी बस में छापेमारी की गई, जहां से एक करोड़ नौ लाख पचास हजार रुपये की बरामदगी हुई है, जिसमें एक व्यक्ति के पास से सड़सठ लाख पचास हजार रुपये तथा दूसरे के पास से बयालीस लाख मिले हैं। जानकारी के मुताबिक गिरिडीह के एसपी दीपक कुमार शर्मा को गुप्त सूचना मिली थी कि एक बस से मोटी रकम गया से कोलकाता भेजी जा रही है, जिसके बाद पुलिस को अलर्ट कर दिया गया था और बगोदर सरिया के एसडीपीओ धनंजय कुमार के नेतृत्व में एक टीम का गठन किया गया।
जमशेदपुर में परमजीत गिरोह के गुड्डू पांडे के घर 15 राउंड फायरिंग। झारखंड के पूर्वी सिंहभूम जिले के मानगो डिमना रोड संजय पथ निवासी व परमजीत सिंह गिरोह के सातिर बदमाश गुड्डू पांडे के घर पर गुरुवार की रात अपराधियों ने ताबड़तोड़ 15 राउंड फायरिंग की है। स्कूटी और बाइक से पहुंचे छह अपराधियों ने पहले सड़क पर फायरिंग कर गुड्डू पांडे को चुनौती दी, फिर उनके गेट पर फायरिंग की। इसके बाद गेट तोड़कर अंदर घुसे और जिस कमरे में गुड्डू पांडे अपने साथी के साथ बैठा था उसमें फायरिंग की। गेट बंद होने के कारण बदमाश कमरे के अंदर नहीं जा सके। बदमाशों ने गेट तोड़कर अंदर जाने का प्रयास किया, लेकिन गुड्डू पांडे व उसके साथी ने अंदर से गेट के पीछे सोफा सटा दिया और खुद कोना में छुप गए। करीब पाँच से सात मिनट तक अपराधियों ने गुड्डू पांडे के घर पर गोली चलाते रहे। राष्ट्रपति का मेहमान बनकर दिल्ली गए मयूरभंज के बहत्तर लोग। देश में कई ऐसे लोग हैं जो बड़े पदों पर पहुंचने पर अपनी मिट्टी, अपने गांव और अपने परिवार को छोड़ देते हैं या भूल जाते हैं, लेकिन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू देश के सर्वोच्च पद पर पहुंचने के बाद भी अपने गांव, परिजनों और गांव के लोगों को भूल नहीं पाई हैं, जो उनके साथ हर समय खड़े रहे या साथ दिया। यही वजह है कि राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू अपने पिछड़े हुए गांव के बहत्तर लोगों की पूरी टोली को राष्ट्रपति भवन बुलाया है। गुरुवार को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के पैतृक गांव मयूरभंज जिले के डूंगुर शाही और आसपास के गांवों के लोगों की टोली नई दिल्ली के लिए रवाना हुई है। सभी के लिए टाटा नगर रेलवे स्टेशन से भुवनेश्वर नई दिल्ली राजधानी एक्सप्रेस की एक बोगी को बुक किया गया था। निष्पक्ष एवं भयमुक्त चुनाव के लिए करे ठोस कार्रवाई, के रवि कुमार। लोकसभा चुनाव 2024 में तकनीक के इस्तेमाल से fake news, deep fake video का उपयोग कर भ्रामक खबरें फैलाई जाने की आशंकाओं पर सक्रियता से ध्यान रखना चाहिए। सभी जिलों में कार्यरत media monitoring cell proactive mode में कार्य करे और भ्रामक खबरों पर त्वरित कार्रवाई करते हुए ऐसी खबरों को प्रसारित होने से रोकने के लिए निर्धारित गाइडलाइन के अनुसार त्वरित कार्य करें। सोशल मीडिया पर प्रसारित पोस्ट का तत्काल फैक्ट चेक करें। पोस्ट का पूर्वानुमान लगते हुए संभावित भ्रामक खबरों की रोकथाम की दिशा में सख्ती से कार्रवाई आवश्यक है। उक्त बातें मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने कही है। दुमका समाहरणालय में गुरुवार को लोकसभा चुनाव को लेकर विभिन्न बिंदुओं पर प्रमंडल स्तरीय समीक्षा बैठक को संबोधित करते हुए उन्होंने संथाल परगना प्रमंडल के दुमका, गोड्डा, साहेबगंज, जामताड़ा, पाकुड़ एवं देवघर जिले में लोकसभा चुनाव की तैयारियों में पदाधिकारियों द्वारा किए जा रहे कार्यों की विस्तृत समीक्षा की है। सरकार की योजनाओं को हर घर तक पहुंचाए मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने हजारीबाग में गुरुवार को आयोजित झामुमो के स्थापना दिवस समारोह में शिरकत नहीं कर सके। उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर कहा है कि कुछ अपरिहार्य कारणों से झारखंड मुक्ति मोर्चा का स्थापना दिवस के इस महत्वपूर्ण मौके पर वह कार्यकर्ताओं के साथ नहीं हैं, लेकिन वहां न होते हुए भी हर पल सबके साथ हैं।
उन्होंने कार्यकर्ताओं से अनुरोध करते हुए कहा है कि चुनावों के इस दौर में हर घर तक हमारी सरकार की योजनाओं को पहुंचाए ताकि जनता भ्रमित न हो सके। उन्होंने वादा करते हुए कहा है कि सभी से मुलाकात होगी। उन्होंने कहा है कि Jharkhand राज्य आंदोलन के समय से ही हजारीबाग झामुमो का एक प्रमुख गढ़ रहा है और आज उस दौर की कई खट्टी मीठी बातें याद आ रही है। इस माटी और यहाँ के लोगों ने हमेशा ही हमारी पार्टी को सहयोग एवं समर्थन दिया है। होमगार्ड जवानों के वेतन पर सरकार निर्णय ले। होमगार्ड के जवानों को समान काम के बदले समान वेतन देने से जुड़े अवमानना के मामले पर सुनवाई करते हुए हाई कोर्ट ने सरकार को 18 जून तक आदेश का पालन करने या सुप्रीम कोर्ट का स्थगनादेश लाने का निर्देश दिया है। अदालत ने कहा है कि यदि 18 जून तक स्थगनादेश नहीं आया तो सरकार को समान काम के बदले समान वेतन देने का आदेश लागू करना होगा। सुनवाई के दौरान होमगार्ड के डीजी अनिल पलटा भी कोर्ट में मौजूद थे। अदालत को बताया गया है कि सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के आदेश के खिलाफ पुनर्विचार याचिका दायर की है, जो लंबित है। सांसद विधायकों के आपराधिक मामलों की प्रगति रिपोर्ट मांगी। राज्य के सांसदों और विधायकों के खिलाफ चल रहे आपराधिक मामलों की वर्तमान स्थिति की हाई कोर्ट ने रिपोर्ट मांगी है। Acting chief justice S Chandrashekhar और जस्टिस नवनीत कुमार की अदालत ने गुरुवार को सरकार को यह बताने को कहा है कि एमपी एमएलए कोर्ट में लंबित मामलों की स्थिति क्या है, कितने मामलों का ट्रायल चल रहा है, कितने में आरोप पत्र दाखिल किए गए हैं और कितने मामलों में अनुसंधान चल रहा है। अदालत ने सीबीआई और ईडी को भी केस की अद्यतन स्थिति की जानकारी देने का निर्देश दिया है। धन्यवाद।
यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.